हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा नया टॉपिक जो है एंजाइम्स। तो आज के इस वीडियो में हम एंजाइम्स के बारे में पढ़ेंगे कि एंजाइम्स क्या होते हैं। इस वीडियो में हम लोग कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे, तो देखिए हमारा जो फर्स्ट टॉपिक होगा वो होगा एंजाइम की परिभाषा, कि एंजाइम क्या होते हैं, ठीक है, इनकी डेफिनेशंस जो है वो क्या है। फिर इसके बाद में हम पढ़ेंगे एंजाइम का इतिहास, कि किस किस ने एंजाइम को सबसे पहले डिस्कवर किया, किस में किया, ठीक है। देन उसके बाद में एंजाइम की रासायनिक संरचना, कि एंजाइम किसके बने होते हैं, chemical composition कैसा होता है। देन उसके बाद में एंजाइम के विशिष्ट लक्षण, यानी एंजाइम जो हैं वो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो शो करते हैं। तो इन टॉपिक्स को इस चैप्टर में हम कवर करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जितने भी सजीव है उनके शरीर में विभिन्न जैव रासायनिक क्रियाएं चलती रहती है और इन सभी क्रियाओं को हम क्या कहते हैं सम्मिलित रूप से उपापचयी क्रियाएं, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़। अब ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जो होती है यानी उपापचयी क्रियाएं, इनको दो भागों में बांटा गया है, उपचयी क्रियाएं यानी एनाबॉलिक एक्टिविटीज़ और अपचयी क्रियाएं यानी कैटाबॉलिक एक्टिविटीज़। उपचयी क्रियाएं मतलब क्या होता है, सरल यौगिक जो होते हैं वो जटिल में बदलते हैं, और अपचयी क्रियाएं क्या होती है जिसमें जटिल यौगिक जो होते हैं वो सरल में बदलते हैं। तो इन दोनों को सम्मिलित रूप से उपापचयी क्रियाएं कहते हैं। और ये क्रियाएं कौन-कौन सी है, पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, रक्त परिसंचरण। तो इस तरह से शरीर में बहुत सारी उपापचयी क्रियाएं जो होती है वो चलती रहती है। अब ये जो क्रियाएं होती है इनको नियंत्रित करने के लिए या इन क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमारे शरीर में कुछ कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं वो पाए जाते हैं, जो बहु-, जिनकी बहुत ही अल्प मात्रा जो होती है इन क्रियाओं को संपन्न कराने के लिए, कौन सी क्रियाएं, उपापचयी क्रियाएं, तो इनको संपन्न कराने के लिए काम में आती है और उन्हीं कार्बनिक पदार्थों को हम लोग कहते हैं एंजाइम। अब एंजाइम की परिभाषा हम लोग देख लेते हैं। तो प्रोटीन प्रकृति के ऐसे कार्बनिक पदार्थ जो जीवित कोशिकाओं में जैव उत्प्रेरक का कार्य करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, एंजाइम कहते हैं। अब देखिए एंजाइम जो है उनका इतिहास अगर हम देखें तो इतिहास में क्या बता रखा है कि पहला पॉइंट आपको दे रखा है कि एंजाइम शब्द जो है इसका सर्वप्रथम उपयोग जो है विली कुहन ने किया था। किसने किया था? विली कुहन एक साइंटिस्ट है, उसने क्या किया था, इस एंजाइम शब्द का सबसे पहले उपयोग किया था।
बर्जीलियस जो है उसने एंजाइम को जैव उत्प्रेरक की संज्ञा दी थी। बर्जीलियस जो साइंटिस्ट था उसने जैव उत्प्रेरक, एंजाइम्स को bio catalyst भी कहा जाता है क्योंकि जीवित कोशिकाओं में उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं। उत्प्रेरक क्या होते हैं? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में बहुत ही अल्प मात्रा में उपयोग में आने वाले कार्बनिक पदार्थ होते हैं, तो एंजाइम भी ऐसे ही होते हैं। तो बर्जीलियस जो था उसने एंजाइम को जैव उत्प्रेरक की संज्ञा दी। नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है? एडवर्ड बुकनर ने यीस्ट से जाइमेज एंजाइम को खोजा। तो यीस्ट क्या है? एक एक कोशिकीय कवक है, उसमें से जाइमेज एंजाइम को जो खोजा था वो किसने खोजा था? एडवर्ड बुक, बुकनर जो है साइंटिस्ट, उन्होंने खोजा था। जे बी सुमनर ने सर्वप्रथम यूरिएज एंजाइम का क्रिस्टलीय रूप प्राप्त किया। तो यूरिएज एंजाइम जो है उसका क्रिस्टलीय रूप किसने प्राप्त किया? जे बी सुमनर ने। सैक और अल्टमान द्वारा राइबोजाइम की खोज की गई जो एक अप्रोटीन एंजाइम है। तो एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन प्रकृति के होते हैं, लेकिन एक ऐसा एंजाइम है जो कैसा अप्रोटीन है, जबकि प्रोटीन से नहीं बना है, वो कौन सा है? राइबोजाइम। तो राइबोजाइम की खोज किसने की थी? सैक तथा अल्टमान ने की थी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन बोल रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सभी एंजाइम प्रोटीन हैं परंतु सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि जितने भी एंजाइम हैं वो प्रोटीन के बने हुए होते हैं, लेकिन जितने भी प्रोटीन हैं वो सारे एंजाइम नहीं हैं, वो सारे के सारे एंजाइम की तरह काम नहीं करेंगे। तो ये जो है लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की बुक में भी ये पॉइंट दे रखा है, तो इसको अच्छे से समझिए। मैंने क्या बोला कि सभी एंजाइम प्रोटीन है, यानी एंजाइम जो भी होगा उसके अंदर प्रोटीन उपस्थित है, लेकिन जितने भी प्रोटीन है वो सारे के सारे एंजाइम की तरफ काम करें ये ज़रूरी नहीं है। तो ऐसा क्यों नहीं है, तो आइए हम इसको भी समझते हैं। चलिए हम आ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं और दो पॉइंट और हैं यहाँ पे दे रखा है। राइबोजाइम नामक एंजाइम आरएनए का बना होता है। अभी हमने पढ़ा कि राइबोजाइम जो होता है अप्रोटीन है, अप्रोटीन है लेकिन बना किसका होता है? ये आरएनए का बना होता है, यानी यहाँ पर प्रोटीन इसमें उपस्थित नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट क्या दे रखा है? कुछ एंजाइम जैसे पेप्सिन और यूरिएज पूर्ण रूप से प्रोटीन द्वारा निर्मित होते हैं। अब देखिए जो मैं आपको समझाने जा रही हूँ उसका मतलब आ गया। मैंने अभी एक लाइन बोली थी, एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन होते हैं, लेकिन प्रोटीन एंजाइम नहीं, क्योंकि एंजाइम जो होते हैं उनमें क्या होता है, प्रोटीन के साथ साथ अप्रोटीन भाग भी पाया जाता है। और प्रोटीन जो होता है वो कंप्लीट किसका बना होता है, एमिनो एसिड्स का बना होता है, जबकि एंजाइम में प्रोटीन के साथ कुछ और भी उपस्थित होगा। अब वो चीज़ क्या होगी तो उसको हम इसकी रासायनिक संरचना में समझेंगे। तो अभी आप इतना समझ लीजिए कि पेप्सिन और यूरिएज दो ऐसे एंजाइम हैं जो पूरी तरह से कंप्लीट प्रोटीन के बने हैं।
नाउ अब हम पढ़ने जा रहे हैं एंजाइम की स्ट्रक्चर या chemical composition of enzyme भी कह सकते हैं, रासायनिक संगठन एंजाइम का या एंजाइम की संरचना। तो एंजाइम जो है उसके दो भाग होते हैं। एंजाइम को हम कहते हैं होलो एंजाइम, कंप्लीट एंजाइम जो है उसको हम होलो एंजाइम कहेंगे। इसके दो भाग है, एपो एंजाइम और कोफैक्टर और सहकारक। एपो एंजाइम यानी एंजाइम का कौन सा भाग? प्रोटीन वाला भाग। कौन सा भाग? प्रोटीन वाला भाग। और सहकारक मतलब कौन सा भाग? अप्रोटीन वाला भाग। तो आपको ये लाइन क्लियर हो गई होगी, प्रोटीन वाला भाग तो कहलाएगा एपो एंजाइम और अप्रोटीन वाला भाग यानी प्रोटीन नहीं है, कुछ भी हो सकता है उसके अलावा, वो है सहकारक। अब प्रोटीन वाला भाग कितना भी हो सकता है, अस्सी परसेंट भी हो सकता है, पचास परसेंट भी हो सकता है, चालीस परसेंट भी हो सकता है, पैंतीस परसेंट भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है। और इसके अलावा बाकी का जो भाग है वो अप्रोटीन भाग होगा। आया समझ में? वापस से बता देती हूँ, पूरा एंजाइम जो है वो प्रोटीन और अप्रोटीन भाग से बना है। प्रोटीन वाला भाग को एपो एंजाइम कहेंगे, अप्रोटीन वाले भाग को सहकारक। अभी प्रोटीन वाला भाग जो कितना भी हो सकता है, अस्सी परसेंट भी हो सकता है, पचास परसेंट भी, बाकी का जो बचा हुआ है वो कौन सा भाग है? अप्रोटीन। देखिए आपको डायग्राम दिख रहा है, ठीक है। तो ये वाला भाग जो है, ये वाला है एपो एंजाइम, पूरा भाग जो है, और ये छोटा सा भाग दिख रहा है आपको सहकारक। मतलब मान लो ये टोटल वाला भाग जो है ये एट्टी परसेंट है, तो एट्टी परसेंट भाग किसका बना है? एपो एंजाइम यानी प्रोटीन का, और बाकी का ट्वेंटी परसेंट भाग किससे बना है? सहकारक का, ठीक है। तो यानी जितना भाग प्रोटीन वाला होगा उसको एपो एंजाइम कहेंगे। कुछ भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है, डिपेंड करता है एंजाइम के ऊपर। और सहकारक क्या होता है? अप्रोटीन भाग जो होता है उसको कहा जाता है। अब ये सहकारक जो होते हैं इसके भी तीन भाग है। अब अप्रोटीन भाग कौन कौन से हो सकते हैं? तो प्रोस्थेटिक समूह पहला, दूसरा सह एंजाइम यानी को एंजाइम, और थर्ड है सक्रियक। अब देखिए प्रोस्थेटिक समूह जो है वो क्या होता है? कार्बनिक प्रकृति वाला भाग होता है। जो एपो एंजाइम जो है, जो कौन सा भाग? प्रोटीन से सघनता से बंधा हुआ हो, इसका उदाहरण है साइटोक्रोम और फ्लेवोप्रोटीन। सह एंजाइम ये भी कार्बनिक प्रकृति का होता है, लेकिन ये एपो एंजाइम से ढीला बंधा हुआ होता है। देखो अभी हमने पढ़ा ये एपो एंजाइम वाला भाग, इससे ये सहकारक जो जुड़ा हुआ है कोफैक्टर, अगर वो कार्बनिक प्रकृति का और दृढ़ता से जुड़ा हुआ हो तो वो कौन सा भाग होगा? वो होगा प्रोस्थेटिक समूह। और अगर ये कार्बनिक प्रकृति का है लेकिन वो दृढ़ता से नहीं, हमको आसानी से अलग कर सकते हैं, तो वो कौन सा भाग है? सह एंजाइम। I think आपको समझ में आ गया होगा प्रोस्थेटिक समूह क्या होता है, कार्बनिक प्रकृति का, एपोएंजाइम से दृढ़ता से। अब इसके एग्जाम्पल दे रखे हैं आपको, एक पहला दे रखा है आपको साइटोक्रोम और दूसरा है फ्लेवोप्रोटीन। ये प्रकाश संश्लेषण और श्वसन की क्रियाओं में अलग अलग जगह पर ये एंजाइम्स जो होते हैं वो काम में आते हैं। सह एंजाइम ये भी कार्बनिक प्रकृति के, लेकिन एपो एंजाइम से कैसे ढीले बंधे होते हैं, यानी दोनों ही कार्बनिक प्रकृति के हैं, लेकिन एक दृढ़ता से बंधा हुआ है वो तो प्रोस्थेटिक समूह है, और जो कि दृढ़ता से नहीं बंधा उसे ढीला बंधा वो है सह एंजाइम। इसका एग्जाम्पल दे रखा है N A D. N A D की फुल फॉर्म है निकोटिनेमाइड एडिनिन डाई फॉस्फेट। एनएडीपी की, एफएडी की फेरेडॉक्सिन एडेनिन डाइफॉस्फेट, ठीक है। और को एंजाइम ए, को करके ए लिखा हुआ, को एंजाइम ए है। तो इस तरह से ये जो इनकी फुल फॉर्म्स हैं। सक्रिय की बात करें तो सक्रिय कैसे होते हैं? अकार्बनिक प्रकृति के। कैसे होते हैं? अकार्बनिक प्रकृति के होते हैं। और ये कैसे होते हैं? धातु आयंस के रूप में हो सकते हैं, जैसे कि आयरन है, कॉपर है, मैग्नीशियम है। तो ये सारे जितने भी आयंस होते हैं, अगर प्रोटीन वाला भाग जो एपो एंजाइम उसके साथ में कोई धातु आयन बना हो तो ये सक्रिय कहलाएंगे, एक्टिवेटर कहलाएंगे। तो इस तरह से एंजाइम के निर्माण में क्या होता है, एपो एंजाइम और सह कारक जो होते हैं वो भाग लेते हैं, जो मिलकर के क्या बनाते हैं, संपूर्ण एंजाइम का निर्माण करते हैं। अब देखिए एक डेफिनेशन दे रखी है सक्रिय स्थल की। सक्रिय स्थल क्या होते हैं? तो सक्रिय स्थल एंजाइम के प्रोटीन भाग जो है में एक या अधिक विशेष स्थल होते हैं जिन्हें सक्रिय स्थल कहते हैं, और इन्हीं सक्रिय स्थलों से अभिकारक बंधित होते हैं। एंजाइम क्या करते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में जब भाग लेते हैं तो वो कहीं ना कहीं से तो अभिकारक से जुड़ेंगे, क्योंकि उनको आगे क्रिया करनी है। तो एंजाइम के वो भाग जहाँ पर अभिकारक आके जुड़ते हैं और क्रिया करते हैं, उन स्थलों को सक्रिय स्थल। जैसे आप ये डायग्राम देख रहे हैं तो इस डायग्राम में ये एंजाइम है, ठीक है, और ये जो भाग दिख रहा है आपको, ये वाला भाग और इसमें ये वाला, यानी यहाँ पर कोई भी अभिकारक आकर के यहाँ पर जुड़ेगा इससे, इस वाले रीज़न से सक्रिय स्थल कहलाएंगे। तो आपको सक्रिय स्थल के बारे में याद करना है। सक्रिय स्थल क्या होते हैं? सक्रिय स्थल जो होते हैं एंजाइम के वे भाग होते हैं जहाँ पर अभिकारक या क्रियाकारक आकर एंजाइम से जुड़ते हैं। किसके लिए? रासायनिक अभिक्रिया को संपन्न करने के लिए। तो इस प्रकार से एंजाइम क्या होते हैं, विशिष्ट लक्षण प्रदर्शित करते हैं। पहला हम अगर इसका लक्षण देखें तो वो होती प्रोटीन प्रकृति। इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं अभी। प्रोटीन प्रकृति का मतलब क्या होता है, एंजाइम जो किसके बने होते हैं, प्रोटीन के बने होते हैं। तो एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन के साथ साथ उनमें अप्रोटीन भाग भी होता है, और वो अप्रोटीन भाग कौन कौन सा होता है, प्रोस्थेटिक समूह जो कि कार्बनिक प्रकृति का होता है, एंजाइम से दृढ़ता से बंधा होता है। सह एंजाइम जो कि कार्बनिक समूह ही है, परंतु एंजाइम से किस तरह से हो, ढीला बंधा हुआ हो, जिसको आसानी से अलग कर सकते हैं। और सक्रिय क्या होते हैं, सक्रिय जो होते हैं वो आयन होते हैं, अप्रोटीन वाला भाग है लेकिन क्या है, कुछ भी आयन धातु हो सकती है। तो इस प्रकार से एंजाइम जो होते हैं उनकी प्रकृति मुख्य रूप से प्रोटीन होती है। कॉलॉइडी प्रकृति नेक्स्ट जो आपको दे रखा है, तो एंजाइम जो होते हैं वो कॉलॉइडी प्रकृति के होते हैं, यानी इनका पृष्ठीय क्षेत्रफल बहुत अधिक होता है। इसके कारण जितनी भी जैव रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा सरफेस यानी सतह जो होते हैं प्रदान कराते हैं। उसके बाद में दे रखा है वृद्ध आकार, तो एंजाइम का आकार बड़ा है, जितना आकार ज़्यादा होगा एंजाइम में सक्रिय स्थल ज़्यादा होंगे, सक्रिय स्थल जितने ज़्यादा होंगे उतने ही क्रियाकारक आकर जुड़ेंगे और अभिक्रिया जो होगी उसकी दर क्या होगी, ज़्यादा होगी।
देखिए, एंजाइमों के विशिष्ट लक्षण पढ़ेंगे हम। आप जानते हैं कि एंजाइम जो होते हैं कहाँ होते हैं? जीवित कोशिकाओं में पाए जाते हैं। उत्प्रेरक शब्द जो होता है वो निर्जीव के लिए है, क्योंकि उत्प्रेरक का मतलब क्या होता है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेने वाले पदार्थ जो कि अभिक्रिया की वेग को परिवर्तित कर देते हैं और अभिक्रिया के पश्चात पुनः वैसे ही निकल जाते हैं। बिल्कुल एंजाइम भी ऐसे ही कार्य करते हैं, परंतु एंजाइम जब जीवित कोशिकाओं में कार्य कर रहे हैं, मतलब उत्प्रेरक अगर जीवित कोशिकाओं में कार्य कर रहे हैं, तभी हम उनको क्या कहेंगे? जैव उत्प्रेरक या एंजाइम। यानी एंजाइम का दूसरा नाम ही जैव उत्प्रेरक है। तो ये एंजाइम जो होते हैं सभी कोशिकाओं में होते हैं और समान रूप से वितरित नहीं होते। ये नहीं है कि कोशिका में सभी कोशिकाओं में समान रूप से वितरित होंगे। जहाँ पर जिस एंजाइम की ज़रूरत होती है कोशिका के उस भाग में वो एंजाइम पाए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि श्वसन जो है की क्रियाएं कहाँ संपन्न होती है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन के लिए एंजाइम, यानी श्वसन की क्रियाओं के दौरान क्या बनती है, एनर्जी बनती है, तो वो वहाँ पर जो एंजाइम होंगे वो माइटोकॉन्ड्रिया में होंगे। ऐसे ही पादपों में प्रकाश संश्लेषण की जब क्रिया होगी तो उसके लिए एंजाइम कहाँ पर पाए जाएंगे, क्लोरोप्लास्ट में पाए जाएंगे। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है एंजाइम की वो है अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकार के क्रियाधरों से क्रिया करने की क्षमता। एंजाइम जो होते हैं प्रोटीन के बने होते हैं और प्रोटीन क्या होते हैं, उभयधर्मी प्रकृति। उभयधर्मी मतलब अम्ल और क्षार दोनों में ही क्या कर सकते हैं, दोनों से ही क्रिया कर सकते हैं ये। तो एंजाइम प्रोटीन के बने तो नेचुरली ये प्रोटीन में जब प्रॉपर्टी है तो एंजाइम में भी ये प्रॉपर्टी होगी। तो एंजाइम जो होते हैं अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकार के क्रियाकारक जो होते हैं उनके साथ क्रिया करने की क्षमता कर रखते हैं, मतलब अम्लीय माध्यम में भी क्रिया कर सकते हैं और क्षारीय माध्यम में भी क्रिया कर सकते हैं। उसके बाद में आपको नेक्स्ट प्रॉपर्टी दे रखी है एंजाइम ईष्टता। ईष्टता एंजाइम ऑप्टिमा। इसका मतलब ये है कि एंजाइम जो होते हैं वो क्या करते हैं, विशिष्ट अवस्थाओं में ही क्या करते हैं, क्रियाशीलता प्रदर्शित करते हैं। तो एंजाइम इष्टता का मतलब क्या हुआ कि एंजाइम जो होते हैं विशिष्ट अवस्थाओं में ही सर्वोत्तम क्रियाशीलता प्रदर्शित करते हैं। अभी क्रियाशीलता के लिए इसमें क्या होना चाहिए, ताप होना चाहिए विशिष्ट, पीएच होनी चाहिए और क्रिया दरों की सांद्रता, इस पर यह निर्भर करती है। तो विशिष्ट एंजाइम जो होता है विशिष्ट पीएच पर, टेम्परेचर पर अपना कार्य करता है, इसी को हम एंजाइम इष्टता कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल पेप्सिन एंजाइम है जो कि आमाशय में होता है, तो वो पीएच एक से लेकर दो पर क्रियाशील होता है, तो वो उसी माध्यम में ही क्रियाशील, अम्लीय माध्यम में ही अपनी क्रिया करेगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो एंजाइम संदमन, एंजाइम इनहिबिटर। एंजाइम संदमन का मतलब क्या होता है कि एंजाइम की जो क्रिया विधि होती है, क्रियाशीलता जो होती है, उसको दूसरे रसायनों द्वारा कम किया या रोका जा सकता है। जैसे आप लोगों ने केमिस्ट्री में उत्प्रेरक में भी पढ़ा होगा इस चीज़ को कि उत्प्रेरक विष होते हैं। उत्प्रेरक विष क्या होते हैं? उस उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को घटा देते हैं। वैसे ही एंजाइम संदमन या निरोधन भी होते हैं, जो क्या करते हैं, एंजाइमों की रासायनिक अभिक्रिया जो होती है उनको क्या करते हैं, उनका संदमन करते हैं, उनको रोक देते हैं या उनका निरोध करते हैं। तो उन्हीं को हम कहते हैं एंजाइम संदमन। और एंजाइम निरोधन जो होते हैं वो उत्क्रमणीय भी हो सकता है या अनुत्क्रमणीय भी हो सकता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है एंजाइम की वो है स्पेसिफिसिटी, यानी विशिष्टता। एंजाइम क्या प्रदर्शित करते हैं? विशिष्टता, यानी सभी एंजाइम जो होते हैं अपनी अभिक्रिया के प्रति विशेषता रखते हैं। यानी एक एंजाइम केवल एक ही अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है या कुछ विशेष प्रकार के रासायनिक आबंधों पर भी क्रियाशील रहते हैं, जबकि कुछ ही एंजाइम ऐसे होते हैं जो दो या दो से अधिक भिन्न प्रकार की अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं। बाकी नॉर्मली किसी भी अभिक्रिया पर एक विशेष प्रकार का एंजाइम ही कार्य करेगा। अब ये विशिष्टता जो चार प्रकार की होती है। सबसे पहली निरपेक्ष विशिष्टता। निरपेक्ष विशिष्टता क्या होती है? तो इसमें क्या होता है, इस प्रकार की विशिष्टता वाले एंजाइम जो होते हैं केवल एक ही प्रकार की अभिक्रिया को करते हैं, यानी वो पर्टिकुलर एंजाइम उसी अभिक्रिया पर कार्य करेगा, उसके अलावा और किसी क्रिया पर कार्य नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल आपको दे रखा है, जैसे मैंने लिख रखा है यहाँ यूरिएज एंजाइम। तो यूरिएज एंजाइम जो होता है वो किस पे कार्य करता है? यूरिया का, यानी यूरिया का जल अपघटन वही करेगा। इसके अलावा और किसी अभिक्रिया में ये भाग नहीं लेगा और या फिर यूरिया का जल अपघटन करने के लिए कोई और एंजाइम नहीं होगा। तो यूरिएज एंजाइम क्या होता है? जो कि यूरिया का जल अपघटन करते हैं। देन उसके बाद में सेकंड क्या दे रखा है आपको? समूह विशिष्टता। समूह विशिष्टता मतलब कि किसी पर्टिकुलर जो है समूह ग्रुप जो होते हैं उस पर कार्य करते हैं, किसी पर्टिकुलर ग्रुप पर ही कार्य करते हैं, समूह पर ही कार्य करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल दे रखा है आपको हेक्सोकाइनेज। हेक्सोकाइनेज, हेक्सो मतलब सिक्स, हेक्सो का मतलब क्या था? सिक्स। तो मतलब सिक्स हम यहाँ पर लेंगे हेक्सो शर्कराएं। हेक्सो शर्कराएं कौन कौन सी होती है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ग्लैक्टोज। तो उन पे जो कार्य करते हैं, उनका जो जल जल अपघटन करने के लिए जो एंजाइम काम में आते हैं उनको हम हेक्सोकाइनेज कहेंगे। हेक्सोकाइनेज आती है, आप समझ जाना कि हेक्सो शर्कराओं पर कार्य करने वाले जो एंजाइम है उनका नाम है। तो इसके बाद में बंध विशिष्टता, बॉन्ड स्पेसिफिसिटी। बंध, अब बंध क्या होते हैं कि पर्टिकुलरली एंजाइम क्या करते हैं, किसी भी पर्टिकुलर रासायनिक बंध पर कार्य करते हैं, जहां से इनको रासायनिक बंध को काटना होता है, तोड़ना होता है, वहां पर ये क्रिया करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको दे रखा है राइबोन्यूक्लिएज। तो राइबोन्यूक्लिएज एंजाइम जो होता है वो पिरामिडिन क्षारक जो होता है, पिरामिडिन क्षारक हमने पढ़े हैं कौन कौन से होते हैं पिरामिडिन क्षारक जो होते हैं, साइटोसिन और थाइमिन।
हम डीएनए की संरचना में पढ़ चुके हो आप लोग। तो पिरामिडिन क्षारक के थ्री डैश सिरे पर फॉस्फोडाइएस्टर बंध का जल अपघटन करता है। तो डीएनए की जो संरचना होती है उसमें कौन सा पिरामिडिन क्षारक जो होता है उसके थ्री डैश सिरे पर ये अपना कार्य करते हैं, तो पर्टिकुलर बंध को ये तोड़ते हैं। त्रिविम विशिष्टता क्या होती है? तो त्रिविम विशिष्टता मतलब क्या होते हैं, ये एंजाइम जो होते हैं क्रियाधारों के केवल विशेष प्रकार के त्रिविम समावयी पर ही कार्य करते हैं। जैसे एमिनो अम्ल ऑक्सीडेज जो होता है वो एल एमिनो अम्ल द्वारा होने वाली अभिक्रियाओं को ही उत्प्रेरित करता है, डी एमिनो अम्ल पर नहीं, यानी जो त्रिविम समावयी होते हैं उन पर कार्य करते हैं ये।